Hello student, I am leelam chandrakar from department of zoology. आज का हमारा टॉपिक है electrophoresis. Electrophoresis जो है वो बायोलॉजी के अंदर यूज़ होने वाली एक टेक्निक है, जिसके अंदर हम चार्ज बायोलॉजी का स्ट्रक्चर, यानी कि ऐसे बायोलॉजी का स्ट्रक्चर जिसके ऊपर चार्ज होता है, जैसे कि डीएनए हो गया, आरएनए, प्रोटीन या फिर एंजाइम्स, इनकी सेपरेशन कर पाते हैं उसके साइज के अकॉर्डिंग। ठीक है, अब electrophoresis का मतलब क्या होता है? तो इलेक्ट्रो का मतलब होता है इलेक्ट्रिसिटी, यानी कि इस टेक्निक के अंदर इलेक्ट्रिसिटी यूज़ होती है, और फोरेसिस का मतलब होता है सेपरेशन। तो इलेक्ट्रिसिटी ऐसी टेक्निक होती है जो लैब के अंदर चार्ज मॉलिक्यूल जैसे कि डीएनए को सेपरेट करने के लिए यूज़ किया जाता है उसके साइज के अकॉर्डिंग। ठीक है, इलेक्ट्रोफोर electrophoresis को जेल electrophoresis भी कहा जाता है और मोस्टली डीएनए, आरएनए और प्रोटीन की सेपरेशन के लिए ये टेक्निक यूज़ की जाती है। ठीक है, उसके बाद है इम्पोर्टेंस। अब इसका इम्पोर्टेंस देखते हैं। It is used in DNA fingerprinting. तो हर इंडिविजुअल का जो डीएनए फिंगरप्रिंटिंग है वो अलग-अलग होता है दूसरे इंडिविजुअल से। ठीक है, तो इस फिंगरप्रिंटिंग को यूज़ करके कुछ टेस्ट किए जाते हैं और उसको यूजुलाइज किए जाते हैं electrophoresis के द्वारा। जैसे कि फॉर एग्जांपल के लिए पैटर्निटी टेस्टिंग, फॉरेंसिक स्टडी और है मॉलिक्यूलर बायोलॉजी। ठीक है, तो पैटर्निटी टेस्ट मतलब एक चाइल्ड है उसका रिलेशन देखने के लिए उसके पेरेंट के साथ कि रियल है या एडॉप्टेड चाइल्ड है। उसका रिलेशन मदर के साथ देखा जा सकता है या फिर फादर के साथ भी देखा जा सकता है। तो डीएनए का एक पैटर्न होता है, उस पैटर्न को मैच किया जाता है फादर के डीएनए से या फिर मदर के डीएनए से। तो इस टेस्ट को पैटर्निटी टेस्ट कहा जाता है। ठीक है, इसके अलावा फॉरेंसिक स्टडी में electrophoresis की टेक्निक का यूज़ किया जाता है, यानी कि कहीं पे कोई क्रिमिनल केस है, जैसे किसी क्रिमिनल केस में कहीं पे कोई सैंपल मिल गया हो, ब्लड सैंपल हो सकता है या फिर कोई भी ऐसा सैंपल जिससे आप डीएनए आइसोलेट कर सकते हैं, डीएनए एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं, तो उसमें भी ये टेक्निक यूज़ आती है। ठीक है, इसके अलावा मॉलिक्यूलर बायोलॉजी जैसे कि प्रोटीन, डीएनए, आरएनए की स्टडी करनी है तो उसकी सेपरेशन के लिए ये टेक्निक यूज़ की जाती है। ठीक है, उसके बाद है मैकेनिज़्म। अब देखते हैं इसके मैकेनिज़्म को। तो यहाँ पे electrophoresis का स्ट्रक्चर दिया हुआ है। ये एक, ये जो स्ट्रक्चर दिखाई दे रही है इसको बोला जाता है जेल। ठीक है, ये एक मीडियम है जिसमें बायोलॉ-, बायोलॉजिकल मॉलिक्यूल्स जो है वो रन करते हैं और उसको सेपरेट करते हैं अकॉर्डिंग टू देयर साइज। ठीक है, अब जेल में कुछ वेल्स बनाए जाते हैं, तो यहाँ पे ये इस प्रकार की जो स्ट्रक्चर दिखाई दे रही है इसको बोला जाता है वेल। ये एक होल लाइक स्ट्रक्चर होती है, मतलब कि एक गड्ढे के समान ये स्ट्रक्चर होती है।
इसमें जो भी सैंपल है उसे एंटर किया जाता है। जैसे कि मान लो हमने यहाँ पे डीएनए की से, यहाँ पे हमें डीएनए की सेपरेशन करनी है, ठीक है। तो यहाँ पे ये जो रेड कलर में हमने जो डीएनए, ये जो गड्ढे हैं इसमें डीएनए को लोडेड कर दिया जाता है, मतलब कि इसमें डीएनए को एंटर किया जाता है, ठीक है। अब साइज के बेस पे डीएनए जो है वो सेपरेट होता है। अब ये कैसे सेपरेट होगा, तो यहाँ पे इलेक्ट्रिसिटी अप्लाई किया जाता है। जेल जो है वो दो इलेक्ट्रोड के बीच रखा जाता है। एक इलेक्ट्रोड नेगेटिवली चार्ज होगा जिसको हम कैथोड बोलते हैं, ठीक है, और एक इलेक्ट्रोड जो है वो पॉजिटिवली चार्ज होता है जिसको एनोड कहा जाता है। तो इसमें एक तरफ में कैथोड और दूसरी तरफ एनोड होता है, ठीक है। अब इसको बैटरी के साथ या फिर किसी भी इलेक्ट्रिक सोर्स के साथ में अटैच किया जाता है। अब जब करंट अप्लाई किया जाता है तो चार्ज के अकॉर्डिंग ये जो मॉलिक्यूल्स हैं वो सेपरेट होगा, ठीक है। अब हमें पता है कि डीएनए पर निगेटिव चार्ज होता है फॉस्फेट ग्रुप की प्रेजेंस के कारण। तो डीएनए क्या करेगा, ये अपोजिट चार्ज मतलब कि पॉजिटिव इलेक्ट्रोड की ओर ये रन करेगा, मूव करेगा, ठीक है। और डीएनए को जो स्मॉलर फ्रेगमेंट होगा वो ज़्यादा जल्दी मूव करता है, मतलब कि जो छोटे पीसेस होगी डीएनए की वो जल्दी जल्दी मूव करेगा, ठीक है। और लार्जर फ्रेगमेंट स्लो मूव करता है। तो यही काम होता है electrophoresis का, कि चार्ज मॉलिक्यूल को उनके साइज के हिसाब से सेपरेट करना, ठीक है। जिसका साइज छोटा होता है वो जेल में फास्टर मूव करता है और जिसका साइज लार्ज है वो स्लोवली ट्रैवल करता है, ठीक है। उसके बाद है टाइप्स ऑफ electrophoresis. Electrophoresis जो है वो टू टाइप के होते हैं। इसमें से फर्स्ट होता है फ्री electrophoresis और सेकंड होता है जोन electrophoresis, ठीक है। तो पहले हम देखते हैं फ्री electrophoresis को। तो इस इस मेथड में सैंपल को एक यू शेप्ड के ऑब्जर्वेशन सेल्स में रखा जाता है। तो यहाँ पे ये एक यू शेप्ड का ऑब्जर्वेशन सेल होता है जिसमें हम सैंपल को रखते हैं, ठीक है। जैसे कि मान लो हमने यहाँ पे प्रोटीन का सैंपल लिया है, तो इस प्रोसेस में प्रोटीन को यू शेप्ड के ऑब्जर्वेशन सेल्स में रखेंगे, ठीक है। अब प्रोटीन सॉल्यूशन के ऊपर ट्यूब के दोनों ओर, मतलब कि ये है सॉल्यूशन और इसके ऊपर दोनों ओर एक प्योर बफर रखा जाता है, ठीक है। तो इसमें प्योर बफर रखेंगे, ठीक है। अब यहाँ पे ट्यूब में एक साइड एनोड और दूसरी टाइप साइड में कैथोड लगा होता है, तो इसमें भी इलेक्ट्रोड लगा होता है। इसमें एक साइड में कैथोड और दूसरी साइड में एनोड होता है, ठीक है। अब जब विद्युत धारा प्रवाहित की जाती है, मतलब कि जब करंट अप्लाई किया जाता है, तो ट्यूब से होकर प्रोटीन मॉलिक्यूल्स जो है वो अपने से अपोजिट चार्ज की ओर मूव करते हैं, ठीक है। अब जहाँ पे डिफरेंट टाइप के प्रोटीन मॉलिक्यूल्स इकट्ठा होते हैं उस स्थान पर बफर का क्वथनांक जो है वो चेंज हो जाता है।
अपवर्तनांक में इस चेंजेस का मापन ऑप्टिकल टेक्निक का यूज़ करके किया जाता है, ठीक है। तो ये है फ्री electrophoresis. अब सेकेंड होता है इसमें जोन electrophoresis. तो इस प्रोसेस में एक विद्युत क्षेत्र में प्रोटीन या फिर अदर चार्ज मॉलिक्यूल्स का ट्रैवल ऐसे सॉल्यूशन से होता है जिसका आधार जो है वो उदासीन पदार्थ होते हैं, जैसे कि फिल्टर पेपर हो गया, स्टार्च, जेल एक्सेट्रा। ये पदार्थ जो है वो हाइड्रेटेड और छिद्रित होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे ये जोन electrophoresis का डायग्राम दिया हुआ है। अब सैंपल को लोड करने के लिए जेल के एक किनारे पर वेल्स बने होते हैं। तो यहाँ पे जो किनारे हैं उस पर एक लोड बना होगा, एक गड्ढा बना होता है जिसको बोला जाता है वेल, ठीक है। ये सैंपल कोई भी चार्ज मॉलिक्यूल्स हो सकते हैं, जैसे कि मान लो हमने यहाँ पे प्रोटीन ले लिया, ठीक है। तो प्रोटीन को जेल के किनारे पर बने इन वेल्स में भरा जाता है, ठीक है। सैंपल को भरने के बाद ही विद्युत धारा प्रवाहित की जाती है। तो इसमें भी इलेक्ट्रोड लगा होता है, इसमें भी एक तरफ एनोड और दूसरी तरफ में कैथोड होती हैं, ठीक है। तो यहाँ पे ये है एनोड और ये है कैथोड, ठीक है। तो दोनों साइड में इसमें भी इलेक्ट्रोड लगा होता है, ठीक है। इसमें भी जब करंट अप्लाई किया जाता है तो मॉलिक्यूल जो है वो विपरीत चार्ज की ओर मूव करते हैं। जेल पर सैंपल के कंपोनेंट द्वारा तय की गई दूरी भी उनके मॉलिक्यूलर वेट और चार्ज पर डिपेंड करते हैं, ठीक है। तो ये हुआ जोन electrophoresis, ठीक है।